हरिपुर नामक शहर में पप्पू का ढाबा नाम का एक ढाबा था। यह ढाबा इतना मशहूर था कि आसपास के सभी लोग यहाँ पे खाना खाने आते थे। उस ढाबे का खाना जो एक बार खा लेता तो फिर उसका स्वाद नहीं भूल पाता था। अगर कोई भी उस गांव में कोई काम से आता तो बिना उस ढाबे का खाना खाए बगैर नहीं जाता। दिन ब दिन जितना वह ढाबा मशहूर हुआ जा रहा था, उसके मालिक का उतना ही घमंड बढ़ते जा रहा था। अगर ढाबे का खाना बच जाता तो उसे उस खाने को फेंकना मंजूर था, लेकिन किसी जानवर या किसी भूखे भिखारी को देना मंजूर नहीं था। एक दिन की बात है, वहाँ से एक भूखा भिखारी जा रहा था। उसे बहुत ज़ोरों की भूख लगी थी तो उसे एक ढाबा नज़र आया और वह उस मालिक के पास गया।
मालिक, बहुत जमकर भूख लगी है, कुछ खाने को दे दो। बहुत भूख लगी है, कुछ खाने को दे दो बाबूजी।
अरे जा जा, आगे जा, कुछ नहीं मिलेगा। हम्म।
कुछ दे दो खाने को, बहुत दिनों से कुछ खाया नहीं है। बाबूजी, बहुत भूख लगी है।
सुबह सुबह पता नहीं कहाँ से आ जाते हैं मुंह उठा के, सारा दिन खराब कर दिया। हम्म। रामू, ओ रामू, इसे बाहर तो निकाल।
रामू वह भिखारी को ढाबे से धक्के मार मार कर बाहर निकाल देता है, पर मालिक को भिखारी के ऊपर ज़रा भी दया नहीं आती और वह बेहोश हो जाता है वहीं पे।
मालिक, ये तो बेहोश हो गया से। तो मैं क्या करूं? इसे तू दुकान के सामने से हटा, ग्राहकों के आने का टाइम हो रहा है। जी मालिक। मालिक, मालिक, लगता है ये मर गया। अरे ये क्या बोल रहा है? मालिक, मैं सही बोल रहा हूँ। तुम एक काम करो, इसे जो ढाबे के पीछे कुआं है वहां फेंक दो और किसी को कुछ पता भी नहीं चलेगा। हम्म जी मालिक। हम्म रामू, किसी को कुछ पता तो नहीं चला? किसी ने देखा तो नहीं? नहीं मालिक। आज का तो दिन ही खराब गया। हम्म, और ज्यादा ग्राहक भी नहीं आए। कल सभी टाइम पर आ जाना, नहीं तो तुम्हारे पैसे काट लूंगा। हम्म जी मालिक।
मालिक अपने सभी नौकरों को छुट्टी देकर और वो भी अपने घर चला जाता है। मालिक को रास्ते में ऐसा लगता है जैसे कोई उसके पीछे पीछे चल रहा है। कभी मालिक रुक जाता है और पीछे पलट के देखने लगता है तो वहाँ कोई नहीं दिखता।
अरे मेरा बहम होगा। हम्म।
तभी वह चलने लगता है, तभी उसे कोई पीछे से ज़ोर से थप्पड़ मारता है। वो अपने चारों ओर देखता है मगर कोई नहीं था। वह जल्दी जल्दी चलने लगता है और अपने घर पहुंच जाता है।
अरे भाग्यवान, जल्दी से खाना लगा दो, बहुत जोरों की भूख लगी है। जी अभी नहीं।
जैसे ही पत्नी खाना लेके आती है, वह भिखारी भूत उसे पीछे से ज़ोर से धक्का देता है और सारा खाना नीचे गिर जाता है।
अरे भाग्यवान, ये क्या किया? सारा खाना गिरा दिया।
जी पता नहीं कैसे गिर गया, मुझे ऐसे लगा जैसे मुझे किसी ने धक्का दिया हो।
आज का तो सारा दिन ही खराब गया। हम्म।
अगली सुबह मालिक अपने काउंटर में बैठा हुआ होता है, तभी एक ग्राहक आता है और बैठ जाता है, बोलता है मेरे लिए खाना लाओ।
गामू खाना लेके आओ। कैसा खाना है? तीखा। हम्म।
क्या हुआ, खाना अच्छा नहीं है?
कैसा खाना है? हम्म।
रामू, ओ रामू, ये कैसा खाना बनाया है?
एक पता नहीं कैसे हो गया, मैंने खाना तो अच्छा ही बनाया था।
आज भी मालिक की कोई कमाई नहीं हुई थी और सारा खाना ऐसे ही वेस्ट हो जाता है। यह देखकर भिखारी बहुत खुश होता है। अगले दिन मालिक अपने नौकरों से कहता है,
आज ऐसा खाना बनाना कि लोग उंगलियां चाटते रह जाएं।
सभी नौकर और रामू खाना बनाने में लग जाते हैं और खाना बनके तैयार हो जाता है।
हूँ, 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 आहा, हा, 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 खाने की खुशबू तो बहुत अच्छी आ रही है।
तभी ढाबे पर एक ग्राहक आता है।
रामू जल्दी से खाना लाओ भाई। वाह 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 वाह, ही, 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 खाने की खुशबू तो बहुत अच्छी आ रही है।
ग्राहक जैसे ही खाना खाने बैठता है तभी उसकी थाली से अचानक रोटी गायब हो जाती है।
अरे रो, रो, रोटी कहाँ गई? अभी तो थी।
वह डर जाता है और वह रामू को आवाज़ लगाता है।
रामू, रामू।
जी साहब, क्या हो गया साहब?
अरे रामू, मेरी रोटी कहाँ गई?
ऐसा कैसे हो गया साहब, आपका वहम होगा।
यह सब करा धरा उस भूतिया भिखारी का था। वह सारे ग्राहकों को परेशान कर रहा था और डरा रहा था। ग्राहक डर के मारे वहां से भाग जाता। ढाबे के मालिक को समझ नहीं आ रहा था कि आखिर चक्कर क्या है। ऐसा रोज़ का काम हो गया और दिन ब दिन ढाबे के मालिक की कमाई कम होने लगी थी। एक दिन की बात है, शहर से कुछ लोग अपने गांव में घर की तरफ जा रहे थे, तभी उसे पप्पू का ढाबा दिखाई दिया। उनने उस ढाबे का नाम बहुत सुना। वो लोग वहां खाना खाने रुक गए और खाने के लिए ऑर्डर देने लगे थे। रामू खाना लेके आता है तो वह खाना खाने बैठते हैं तो उनकी शाही पनीर की सब्जी चिकन की कड़ी में बदल जाती है। यह देखकर वह परेशान हो जाता है। फिर वह जैसे ही पानी पीने को गिलास उठाता है तो भूत पानी की गिलास उनके सर पर डाल देता है। यह सब देखकर वह बहुत डर जाता है और
भूत, भूत, इस ढाबे पर तो भूत है।
और वह लोग वहां से भाग जाते हैं। देखते ही देखते ढाबे में रोज़ अजीबोगरीब घटनाएं होने लगती हैं। लोग उस ढाबे को अब भूतिया ढाबे के नाम से जानने लगे थे।
एक दिन रात को मालिक जब ढाबे के गल्ले से ढाबे के पैसे निकालने के लिए गल्ला खोलता है, तब वह देखता है तो इसमें एक भी पैसे नहीं रहते और उस भूखे भिखारी का सर कटा हुआ दिखाई देता है। वह जोर जोर से
भूत भूत, अरे ये तो वही भिखारी का सर है जिसे मैंने कुएं में फेंकवा दिया था। फिर ये यहाँ आया तो आया कैसे? हम्म।
मालिक की आवाज़ सुनकर ढाबे के सभी लोग वहां पर एकत्रित हो जाते हैं।
क्या हुआ भाई साहब, आप इतना घबराए हुए क्यों हैं? यहाँ उस भिखारी की खोपड़ी रखी हुई है और गल्ले से पैसे गायब हैं। यहाँ देखो, हमारे गल्ले में भूत है।
यह सुन के सारे लोग बहुत घबरा जाते हैं।
अरे भाई साहब, ऐसा कैसे हो सकता है? जाओ तुम एक बार गल्ला खोल के देख लो, तुम्हें वहाँ एक खोपड़ी मिलेगी, वहाँ एक भूत है, भूत।
यह सब सुनकर वहाँ एक आदमी पैसों का गल्ला खोलता है तो वहाँ पे कोई सर नहीं होता बल्कि पैसे रखे होते हैं।
अरे क्या भाई साहब, लगता है आपकी तबीयत ठीक नहीं है। आपने नींद में कोई सपना देख लिया है, लगता है आपको आराम करने की ज़रूरत है। अरे नहीं भैया, मैंने यहाँ सच में एक खोपड़ी देखी थी, मैं बिल्कुल सच बोल रहा हूँ। हाँ।
मालिक अपनी बात सभी को मनवाने की कोशिश करता है मगर कोई उसकी बात नहीं सुनता और ना ही विश्वास करता है। तभी रामू मालिक के पास आता है।
मालिक, मुझे ऐसा लगता है ये सब वह भूखा भिखारी कर रहा है, वही जिसे आपने कुएं में फेंकवाया था और भूखे होने की वजह से उसकी मौत हो गई थी और इसी वजह से उसकी आत्मा हमारे ढाबे में भटक रही है और आपको दिन रात परेशान कर रही है। रामू, मुझे भी ऐसा लग रहा है। हाँ, तुम सही बोल रहे हो, पर अब इस बात का क्या इलाज है? तुम मुझे ये बताओ, अगर ऐसा ही चलता रहा तो एक दिन मैं पागल हो जाऊंगा और मेरा ढाबा भी बंद हो जाएगा। आप चिंता ना करिए मालिक, मैं एक बाबा को जानता हूँ। मैं आपको उनके पास लेके चलूँगा, उनके पास हमारी परेशानी का कोई ना कोई हल ज़रूर होगा। मेरा उन पे काफ़ी विश्वास है, वह सबकी परेशानी दूर कर देते हैं अपनी पूजा पाठ से। आओ चलें।
रामू और उसका मालिक अगले ही सुबह बाबा के पास जाते हैं और बाबा के पास जाकर सभी सच सच बताते हैं।
ये तुमने क्या किया? एक भूखे भिखारी की जान ले लिया। ये आत्मा भूख के मारे तुम्हारे ढाबे में भटक रही है और तुम्हें परेशान कर रही है।
बाबा जी हमारी मदद करो, हम बहुत परेशान हैं। आइंदा से मैं ऐसा कभी नहीं करूँगा, मुझे माफ कर दो बाबा। हम्म।
बाबा अपनी शक्ति से उस भिखारी की आत्मा को वहां बुलाते हैं।
मुझे किसी ने परेशान किया तो मैं सबको मार डालूंगा। आ! मुझे माफ कर दो, मुझे माफ कर दो, मुझसे गलती हो गई। <laughs> मैं आगे से किसी भी भिखारी को भूखा नहीं जाने दूंगा, बिल्कुल नहीं जाने दूंगा। <laughs> मुझे माफ कर दो। हाँ।
बाबा अपने लोटे से गंगा जल निकालकर उस भिखारी के ऊपर छिड़क देते हैं। तभी वह भिखारी वहां से गायब हो जाता है और उन्हें समझाते हैं कि सभी की मदद किया करो।